हेलो दोस्तों, Pankaj Kumar ITI YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, डीजल मैकेनिक एएलपी और टेक्नीशियन की हम ये आगे सीरीज को कंटिन्यू कर रहे हैं, जिसमें हमने कल की क्लास तक छः क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए थे और ग्यारह नंबर लगभग ग्यारह क्लासेज हम पिछली कर चुके हैं। अगर आपने वो अभी तक नहीं देखी है तो सबसे पहले वो देख लीजिएगा, क्योंकि सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं। स्टार्टिंग से हम ये सीरीज को आगे कंटिन्यू कर रहे हैं बिल्कुल चैप्टर वाइज। तो आज हम इसमें फ्लाईव्हील और वाइब्रेशन डैम्पर के बारे में पढ़ेंगे। जितने भी इससे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं उन सभी क्वेश्चन को आज हम इसमें कंप्लीट करेंगे। तो दोस्तों, वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखना, वीडियो काफ़ी हेल्पफुल रहने वाली है। सभी क्वेश्चन किसी ना किसी एग्जाम में आए हुए होते हैं। तो चलिए पहले क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं, लेकिन ये हमारी सीरीज का क्वेश्चन नंबर एक सौ बासठ है, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित क्रैंक से क्रैंक शाफ्ट फ्लाई व्हील से जुड़ा रहता है। तो जो कारण है, किस कारण की वजह से क्रैंक शाफ्ट हमेशा फ्लाई व्हील से जुड़ा रहता है? तो आप सभी को पता होगा जो क्रैंक जो फ्लाई व्हील होता है वह क्रैंक शाफ्ट से जुड़ा हुआ रहता है। तो क्या कारण होता है? तो दोस्तों, जो इंजन की गति होती है, इंजन की जो स्पीड होती है, उसमें उतार चढ़ाव को कम करने के लिए, ताकि ज़्यादा फ्लक्चुएशन ना हो, उतार चढ़ाव ज़्यादा ना हो, इसे कम करने के लिए हम फ्लाईव्हील और क्रैंक शाफ्ट को आपस में जोड़ते हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। डीआरडीओ Mechanic Diesel 2016 का ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और दोस्तों एक चीज़ आपको ध्यान रखना है, ALP Technician में सभी क्वेश्चन रिपीटेड होते हैं और सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं, तो आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। एक घूर्णनी यानी एक रोटेटरी फ्लाईव्हील का आरपीएम, दोस्तों आरपीएम का फुल फॉर्म याद करना है, रोटेट पर मिनट होता है, निम्नलिखित द्वारा मापा जा सकता है। इसका मतलब है जो हमारा फ्लाईव्हील घूमता है तो उसकी जो घूमने की कितनी स्पीड है, उसकी घूमने की जो फ्लाईव्हील है वह घूम रहा है, कितनी स्पीड से उसकी घूर्णन गति हो रही है, तो उस गति को मापने के लिए कौन सी डिवाइस का प्रयोग किया जाता है, तो ये बताना है इसमें। तो सबसे पहला ऑप्शन है बैरोमीटर, एनोमीटर, स्ट्रोबोस्कोप और या फिर उपरोक्त सभी। तो इनमें से कौन सा एक उपकरण है जिसके द्वारा उसकी गति को मापा जा सकता है? तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है, कुछ इस तरीके से ये उपकरण दिखाई देता है, जिसमें यहाँ पे जो भी घूर्णन वाली चीज़ है अगर वह गति कर रही है तो उसके बीच में यहाँ पे बिल्कुल इसको लगाया जाता है। इसमें से लाइट निकलती है, एक रेडिएशन निकलती है, वो इसकी घूर्णन गति को जो कि मेजरमेंट करती है। और ये इसमें यहाँ पीछे एक डिजिटल मीटर लगा हुआ होता है, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से ये दिखाई देता है। और इसका क्या नाम है? तो दोस्तों इसे स्ट्रोबोस्कोप बोला जाता है। स्ट्रोबोस्कोप इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। एक चीज़ मैं आपको बता दूं, जो हमारा बैरोमीटर होता है इसे वायुमंडलीय दाब के लिए, जो कि वायुमंडलीय दाब कितना है इस चीज़ के लिए इसे यूज किया जाता है, ठीक है। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ वायुमंडलीय दाब, क्योंकि यह क्वेश्चन भी आपसे बन सकता है। और जो एनोमीटर है, हवा की शक्ति, एनोमीटर हवा की शक्ति, ठीक है, पावर लिख दे रहा हूँ मैं यहाँ से, हवा में मतलब कितनी शक्ति है और गति है, स्पीड कितनी है हवा की। और स्ट्रोबोस्कोप मैंने बता ही दिया है। और एक आपको ध्यान रखना है, एक और होता है हाइग्रोमीटर। हाइग्रोमीटर को आर्द्रता यानी मॉइस्चर नापने के लिए प्रयोग किया जाता है। तो इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि फ्लाई व्हील का आरपीएम कितना है, तो इसके लिए हम स्ट्रोबोस्कोप का प्रयोग करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
फ्लाईव्हील निम्नलिखित में से किसका बना होता है? तो फ्लाईव्हील इसमें बताना है, जो फ्लाईव्हील है उसका मटेरियल है वह किस चीज़ का बना होता है? क्या वह लकड़ी का बना होता है, एल्यूमिनियम का होता है, तांबा का होता है या फिर कास्ट आयरन का होता है? तो दोस्तों जो फ्लाईव्हील होता है वह हमेशा कास्ट आयरन का बनाया जाता है। फ्लाईव्हील कास्ट आयरन का बनाया जाता है क्योंकि फ्लाईव्हील का कार्य एक अच्छी तरीके से समझने के लिए फोर स्ट्रोक जो सिलेंडर होता है उसका आप उदाहरण ले सकते हैं, ठीक है, जिसमें चार स्ट्रोक होते हैं उसमें फ्लाईव्हील को कास्ट आयरन में बनाया जाता है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है और ये UP triple S C tracer technician जो ट्रेड है उसमें आया था, ठीक है, टेक्निकल का क्वेश्चन है तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको स्टार लगा स्टार लगा लेना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। टार्क कन्वर्टर का सिद्धांत निम्नलिखित में से किसके समान है? जो टॉर्क होती है हमारी, टॉर्क कन्वर्टर होती है, उसका सिद्धांत किस चीज़ पर डिपेंड करता है? तो एक चीज़ मैं बता दूं, जो टॉर्क कन्वर्टर का सिद्धांत है ये हमेशा फ्लाईव्हील के क्योंकि पैरेलल होता है, यानी सॉरी उसके समान होता है, ठीक है, पैरेलल नहीं कह सकते, समान होता है। तो जो टार्क कन्वर्टर होता है उसकी बनावट लगभग फ्यूल, जो कि फ्लूइड आपने देखा होगा, फ्लूइड कपलिंग जैसी होती है। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ F L U I D E, D E नहीं है, फ्लूइड कपलिंग जैसी, ठीक है, फ्लूइड कपलिंग की तरह उसकी जो उसकी समान उसकी बनावट होती है और इसकी जो पूरी असेंबली होती है ये कि इकाई के रूप में फ्लाईव्हील से जुड़ी हुई रहती है, इसलिए इसका जो सिद्धांत है वह फ्लाईव्हील के समान कार्य करता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्लाईव्हील पर ही फिट होता है, इनमें से कौन सा पार्ट है जो फ्लाईव्हील पर फिट होता है? यूनिवर्सल जॉइंट होता है, ब्रेक पैडल होता है, फ्यूल पंप होता है या फिर क्लच असेंबली होता है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि कहीं भी कोई भी क्लच असेंबली है, जो कोई भी क्लच होती है, जो हमारी बाइक में क्लच होती है, कार में क्लच होती है, या फिर जो मोटर वाइंडिंग वाले कार्य होते हैं, या फिर जिन जो मोटर होती हैं उनमें भी जो क्लच होती है वह भी फ्लाईव्हील पर ही जो कि असेंबल होती है। अब इस फिगर में आप देखिए, फिगर में ये बड़ा ये पहिया दिखाई दे रहा है, ये पूरा फ्लाई फ्लाई व्हील है इसका, ठीक है, ये फ्लाई व्हील है, ये क्रैंक शाफ्ट है पूरी, ये यहाँ से क्रैंक शाफ्ट जा रही है। तो अब इसमें आपको दिखाई देना दिखाई दे रहा होगा, अगर देख सकते हैं तो यहाँ पे काफ़ी सारे जो कि प्लेट लगी हुई हैं। तो इसमें यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे एक क्लच की प्लेट लगी हुई है, यहाँ पे एरो में आप समझ सकते हैं, तो यहीं पे क्लच की प्लेट लगाई जाती है बिल्कुल फ्लाई व्हील के साथ में, ठीक है। और सारी क्लचें यहीं पे ही लगती हैं, फ्लाई व्हील के साथ ही सब क्लचें लगती हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यह भी कई बार पूछा गया है, डीआरडीओ का, डीआरडीओ मशीनिस्ट का ये क्वेश्चन है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा इंजन कंपोनेंट इंजन को उसके नॉन वर्किंग स्ट्रोकों के दौरान कैरी करता है? इसका मतलब है जैसे कोई भी कार्य नॉन वर्किंग हो रहा है, नॉन वर्किंग यानी स्ट्रोक हो रहा है, उसके दौरान जो उसके कंपोनेंट है वो उसको कैरी करता है, स्ट्रोकों के दौरान कैरी करता है, तो वह कौन सा इंजन होता है, तो कौन सा पार्ट होता है? तो पिस्टन, क्रैंकशाफ्ट, कनेक्टिंग रॉड या फ्लाईव्हील। तो दोस्तों जो हमारा जो कि क्रैंक जो फ्लाईव्हील है यह इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि फ्लाईव्हील ही एक ऐसा कंपोनेंट है जो कि उसे कैरी हमेशा करके रखता है, क्योंकि जब ये इंजन किसी साइकिल, मान लीजिए जब कोई इंजन है वैसे किसी साइकिल पर कार्य करता है तो उसके पावर स्ट्रोक में ऊर्जा उत्पन्न होती है। साइकिल का मतलब इस यहाँ पे बाइक है दोस्तों, नॉर्मल साइकिल नहीं है, इसका मतलब यहाँ पे बाइक है। किसी भी मोटरसाइकिल पर कार्य करता है तो उसके पावर स्ट्रोक में ऊर्जा हमेशा बनती रहती है। तो जब इंजन फ्लाईव्हील आवश्यक ऊर्जा को संरक्षित कर लेता है, मतलब जितनी ज़रूरत होती है उतनी ऊर्जा को वह एकदम इकट्ठा कर लेता है। और जब पावर स्ट्रोक में कब कम कमी पड़ती है, मतलब पावर के लिए ऊर्जा कम पड़ती है, तो वह उसको इस्तेमाल कर लेता है, ठीक है। तो ऐसे इसी तरह ये कार्य करता है और उसको कैरी करके रखता है, ठीक है, समझ गए। फ्लाईव्हील इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो फ्लाईव्हील अपने अंदर एक जो कि पावर को कैरी करके रखता है हमेशा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्पीगॉट बियरिंग लगता है। स्पीगॉट बियरिंग आप देख सकते हैं यहाँ पे ये बियरिंग है, एक बेयरिंग होती है, ये इसे स्पीगॉट बेयरिंग बोलते हैं। और ये कहाँ पर फिट है, तो ये फ्लाईव्हील पर होती है। फ्लाईव्हील के बिल्कुल सेंटर में ये फिट होती है। तो आपको ध्यान रखना है फ्लाईव्हील के बिल्कुल सेंटर में जो यहाँ पे एक बेयरिंग होती है जिसे स्पीगॉट बेयरिंग बोला जाता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्लाईव्हील में खालिस्तान क्या है, क्या होता है? स्पीगॉट बेयरिंग फिट रहता है, बिग एंड बियरिंग होता है, स्मॉल एंड बियरिंग होता है, मेन बियरिंग फिट रहता है। तो दोस्तों मैंने अभी बताया था जो हमारे फ्लाईव्हील होती है उसमें हमेशा स्पीगॉट बियरिंग फिट रहता है, ठीक है। कोल इंडिया का फिटर का 2013 का ये क्वेश्चन है और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी आपको बनता है, ठीक है। अब इसमें आपको एक चीज़ समझना है, जो बिग एंड बियरिंग है और स्मॉल एंड बियरिंग है, ये किस चीज़ के मैंने बताए थे, ध्यान करिए पिछली क्लासेज में मैंने बताए थे ये किसके हैं, ये कनेक्टिंग रॉड के हैं, ठीक है। कनेक्टिंग रॉड, ये कनेक्टिंग रॉड के कंपोनेंट जो कि बियरिंग होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रैंक शाफ्ट पर वाइब्रेशन डैम्पर कम करती है। क्रैंक शाफ्ट पे मान लीजिए ये आप देख सकते हैं, ये यहाँ पे क्रैंक शाफ्ट है ये, जिस पर पिस्टन लगे हुए होते हैं और पिस्टन इस पर लगे हुए होते हैं। तो इस पे जो हमारी वाइब्रेशन डैम्पर होती है, वाइब्रेशन डैम्पर क्या होती है, जो ये ये दिखाई दे रही है, ये पूरी फिगर दिखाई दे रहा होगा यहाँ से यहाँ तक। तो ये जो फिगर है इसे हम वाइब्रेशन डैम्पर बोलते हैं। अब ये किस लिए लगाई जाती है, तो ये इसमें पूछा गया है। तो दोस्तों जो वाइब्रेशन डैम्पर होती है ये क्रैंक शाफ्ट के सामने वाले सिरे पर हमेशा लगी मिलेगी आपको। इसका मुख्य कार्य है जो कि जो कि वाइब्रेशन और जो स्ट्रेस होता है, मतलब वाइब्रेशन होती है, जो भी इंजन में वाइब्रेशन होती है उसको कम करना होता है, ठीक है। तो जो ट्रांसवर्स वाइब्रेशन बोलते हैं उसे हम, ट्रांसवर्स वाइब्रेशन को कम करने का कार्य होता है। और ये जो फ्लाईव्हील के बाहर होता है उसको हल्का भी करना, हल्का भी करता है और क्रैंक शाफ्ट को जो जीवन काल है, जो लाइफ टाइम है उसको भी बढ़ा देता है, तो उसमें भी ये सहायक होता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्रैंक शाफ्ट की लाइफ बढ़ाता है और जो कि हमारा फ्लाईव्हील होता है उसको भी वजन में बाहर में हल्का कर देता है और वाइब्रेशन को तो कम करता ही है, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाइब्रेशन डैम्पर के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो ये इसमें कौन, कौन सा कथन सही नहीं है, यानी कौन सा गलत है? यह टोर्सनल कंपनों को कम करती है, तो ये मैंने हमने हमने अभी पढ़ा था, ये बिल्कुल सही है।
यह फ्लाईव्हील के भार को कम करने में सहायक होती है, बिल्कुल सही है, अभी हमने ये भी पढ़ा था। यह क्रैंकशाफ्ट के जीवन काल को बढ़ाती है, ये भी बिल्कुल सही है, ये भी जीवन काल जीवन काल होता है उसको बढ़ाती है। इससे क्रैंकशाफ्ट के पिछले सिरे पर फिक्स किया जाता है, ये गलत है क्योंकि इसे अगले सिरे पर फिक्स किया जाता है, ठीक है। जो हमारा वाइब्रेशन डैम्पर होता है, जैसे कंपन डैम्पर बोलते हैं हिंदी में, तो इसको एक चीज़ ध्यान रखना है, जैसे कंपन डैम्पर के नाम से भी ये आता है, कंपन डैम्पर, ठीक है। तो जो हमारा ये क्रैंकशाफ्ट के सामने वाले सिरे में लगा हुआ होता है और इसका मुख्य कार्य क्या होता है, जो टार्शनल वाइब्रेशन और स्ट्रेस हो इनको कम करता है, स्ट्रेसों को कम करता है, ठीक है। फ्लाईव्हील को हल्का करता है और जो क्रैंकशाफ्ट होता है उसके जीवन काल को बढ़ा देता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर इसका डी, क्वेश्चन के हिसाब से डी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। फ्लाईव्हील लगाया जाता है, कहाँ पे लगाया जाता है? क्रैंकशाफ्ट पे लगाया जाता है, कनेक्टिंग रॉड पर लगाया जाता है, सिलेंडर हेड गैस्केट पर लगाया जाता है या फिर पिस्टन पर लगाया जाता है। तो दोस्तों जो हमारा फ्लाईव्हील होता है, आप सभी लगभग कल दो तीन क्लासों से यही पढ़ रहे हैं, कहाँ पे लगाया जाता है, क्रैंकशाफ्ट पर लगाया जाता है, ठीक है। क्रैंकशाफ्ट को रोटेशन प्रदान करता है, उसके पिछले सिरे पर लगाया जाता है। अगले सिरे पर, अगले सिरे पर हमने अभी क्या पढ़ा था, वाइब्रेशन डैम्पर लगाया जाता है और अगले पिछले सिरे पर फ्लाईव्हील लगाया जाता है, ठीक है। यह कास्ट आयरन का बना हुआ रहता है, जो जैसे हम ढलवा लोहा भी बोल सकते हैं। ये एक नॉर्मल पहिया होता है और इसका हमेशा प्रयोग जो कि अंतर्दहन इंजन होते हैं उनकी स्पीड होती है, जो कि क्रैंकशाफ्ट की स्पीड होती है, उनकी गति को ऊपर नीचे जो चढ़ाव होता है उसको सीमित करने या फिर कम करने के लिए ही इसका प्रयोग किया जाता है, ठीक है। फ्लाई फ्लाईव्हील का ये इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछा जाता है, जैसे मैंने अभी बताया सेम क्वेश्चन इंटरव्यू में पूछा जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं। फ्लाईव्हील में फिट रहता है, क्या फिट रहता है, कई अभी हम पढ़ चुके हैं, big end bearing, small end bearing, main bearing, spigot bearing. तो दोस्तों फ्लाईव्हील के सेंटर में स्पीगोट बियरिंग हमेशा फिट रहती है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो दोस्तों हमारे जो फ्लाईव्हील के क्वेश्चन है उनको हम कंप्लीट कर चुके हैं। कुछ क्वेश्चन है जो फ्लाईव्हील से बनते हैं वो मैंने सारे करा दिए हैं, जो कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो अब हम स्टार्ट करते हैं इंजन का वर्गीकरण। तो इंजन हमारे कौन से इंजन के प्रकार होते हैं, उनको किन किन वर्गीकरणों में बांटा गया है, तो ये सभी इसमें अब पढ़ने का टाइम हो गया है, ठीक है। तो दोस्तों अब सबसे पहला क्वेश्चन है इसमें आप देख सकते हैं, वेंकल रोटरी इंजन का रोटर घूमता है। तो सबसे पहले तो मैं इसको दिखा देता हूँ, ये इंजन कुछ इस तरीके से दिखाई देता है। ये इंजन है पूरा, इसमें नीचे अंदर रोटर रहता है जो इसमें घूम रहा है, इसे हम रोटर बोलते हैं, ठीक है। इसमें आप देख सकते हैं चार स्ट्रोक यहाँ पे यहीं पे लगे होते हैं, जो ये इसका इंटेक है। अब ये यहाँ से इंटेक कर गया और यहाँ से कंप्रेशन कर जाता है, यहाँ से इसे पावर मिलती है इग्निशन यानी, और यहाँ से ये एडजस्ट कर जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से ये इंजन कार्य करता है, यहाँ से ऐसे आती रहेगी और यहाँ से ऐसे जाती रहेगी, ऐसे ऐसे कार्य करता रहता है। तो इसे हम वेंकल रोटरी इंजन कहते हैं ये। और इसका आपको ध्यान रखना है, ये सस्ते होते हैं, ये सस्ते होते हैं इंजन औरों के मुकाबले, और हल्के रहते हैं, वजन में भी हल्के रहते हैं, ठीक है।
तो अब क्वेश्चन में पूछा गया है कि वेंकल रोटरी इंजन का रोटर घूमता है इसेंट्रिक, इनमें से कोई नहीं, ऊपर से नीचे केंद्र में। तो ये इसमें पूछा गया है कि कैसे घूमता है, तो ये इसमें आपको बताना है। तो दोस्तों जो हमारा वेंकली रोटर का जो रोटर होता है इंजन का, तो वह हमेशा इंसेंट्रिक होता है, इंसेंट्रिक घूमता है। अब एक चीज़ ध्यान रखना है, इसको सन 1924 में इसको जो कि इसका निर्माण किया था, यानी फाउंडर की फाउंड किया था। और इनके जो फाउंडर हैं उनका नाम फ्लैंक्स वेंकल है, ठीक है, उन्हीं के नाम पे ही रखा गया था। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ फ्लैंक्स। आप दोस्तों स्पेलिंग गलत हो सकती है, प्रोनाउंसिएशन, लेकिन आपको ध्यान रखना है फ्लैंक्स फेलिंग्स होता है, उसे हम फेलिंग्स बोलते हैं, सॉरी फेलिंग्स, फेलिंग्स वेंकल। तो ये इसका राइट राइट स्पेलिंग है, फेलिंग्स वेंकल उसे बोलते हैं। उन्होंने इसका रोटरी इंजन का जो कि डिजाइन है उसको निर्माण किया था, ठीक है, इसलिए इसे वेंकल रोटरी इंजन कहा जाता है। ये ये कि ऑटो साइकिल पर कार्य करता है, इसमें ऑटोमोबाइल जो इंडस्ट्री है उसमें भी ये ये काफ़ी यूज किया जाता है। लेकिन इसमें जो रेशो जो बाकी के इंजन होते हैं उनसे थोड़ा अलग होता है, क्योंकि इसमें ना तो कोई पिस्टन होता है और ना ही कोई इसमें अलग भाग होता है। इसमें सिर्फ सिंपल ऊपर का ये फ्रेम है, ये वाला देख सकते हैं, यहाँ पे यहाँ पे पावर जो कि हमारे इग्निशन या फिर स्पार्किंग प्लग लगे हुए हैं। यहाँ से नॉर्मली एक छोटी सी एक रचना है जिसके अंदर इसे घूमता रहता है, घूमता रहता है, ठीक है। इसमें पिस्टन की जगह एक रोटर दे दिया गया है, इसमें यही फ़र्क है, पिस्टन की जगह इसमें रोटर दे दिया गया है जो इसमें घूमता रहता है, ठीक है। और इसकी जो गति होती है, उस जो अंदर ही अंदर गति कर रहा है, इसे इंसेंट्रिक गति बोला जाता है, या फिर इसे हिंदी में आप याद कर लीजिए, हिंदी में भी इसे पूछा जा सकता है, तो इसे उत्केंद्रीयता, ठीक है, उत्केंद्रीयता गति इसे बोला जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से इंजन की नींव किसे इंजन की नींव कहा जाता है? तो किसने इंजन का निर्माण किया था, ये सॉरी निर्माण नहीं, नींव का पूछा गया है इसमें कि इनमें से कौन सी चीज़ है जो मेन चीज़ है इंजन के लिए। वैसे तो सारी चीज़ें मेन होती हैं, तो इसलिए cylinder block, crankcase, cylinder head, तो ये तीनों ही इसका राइट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि सिलेंडर, सिलेंडर ब्लॉक और हेड सभी चीज़ें ऑटोमोबाइल जो इंजन होता है उसकी जो बॉडी होती है उसके लिए इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, ठीक है। सभी अपनी अपनी जगह पर रोल प्ले करते हैं, ठीक है। सिलेंडर में पिस्टन चलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वी प्रकार के इंजन में बेलनों के बीच क्या सामान्य कोण रहता है? सबसे पहले तो आप देख लीजिए वी प्रकार के इंजन कुछ इस तरीके से दिखा सकते हैं, ऊपर वाले फिगर में यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसमें वी वी प्रकार के ऐसे करके वी टाइप में ये दो इंजन होते हैं, इसमें दो पिस्टन हमारे साथ कार्य करते रहते हैं, ठीक है। दो पिस्टन होते हैं इसमें जो कार्य करते होते हैं, दो से ज़्यादा भी हो सकते हैं, लेकिन हमेशा वी शेप में रहेंगे, ये आपको ध्यान रखना है। अब इनका जो कोण है वह हमेशा कितने डिग्री में रहेगा ये देख लीजिए, ये किसी बाइक का इंजन है, ठीक है, बाइकों में यूज़ किया जाता है ये, बाइकों में भी। तो ये जो कोण होता है, ये पूछा गया कि ये जो कोण होता है ये यहाँ पे बना देता हूँ, एक इंजन यहाँ है और एक पिस्टन यहाँ है, तो इनके बीच में जो कोण होता है इसे हम कितने डिग्री का कोण कहते हैं, साठ डिग्री का कोण होता है, ठीक है, होता है, कहते नहीं है, होता ही है, इसे रखा जाता है ताकि जो दोनों तरफ के बेलन होते हैं, जो दोनों तरफ के जो कि पिस्टन बेलन है, ये दोनों तरफ के हमेशा एक संतुलन में रहें, एकदम समान संतुलन में रहें, ठीक है, जिसकी वजह से किसी एक पे ज़्यादा फर्क ना पड़े। क्योंकि अगर आप देख सकते हैं तो मान लीजिए ये मैं यहाँ पे बना देता हूँ इस तरीके से, इस फिगर को यहाँ पे समझना, अगर मैं ऐसे इसको बना देता हूँ तो इसका पूरा कोण 180 डिग्री का होता है, ठीक है, लेकिन हमको दो बेलन बिल्कुल समान मात्रा में चलाने हैं, किसी में ना ज़्यादा पावर ना ज़्यादा कम पावर, ठीक है, तो हमें तीन हिस्सों में बांटने के लिए समान इसमें साठ साठ डिग्री के कोण में बांटना होगा, इसलिए हम साठ डिग्री के कोण में इसको बांटते हैं, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपोजिट पिस्टन इंजन में खालिस्तान क्रैंकशाफ्ट प्रयुक्त होती है। तो आप सभी देख सकते हैं अपोजिट पिस्टन इंजन जिसमें कुछ इस तरीके से देखा जाता है, तो इसमें जो क्रैंकशाफ्ट होती है उसमें कितने जो क्रैंकशाफ्ट प्रयुक्त होती है, तो ये इसमें पूछा गया है। तो इसमें हमेशा दो क्रैंकशाफ्ट प्रयोग में होती है, एक ऊपर वाली एक नीचे वाली, ठीक है, ये दो क्रैंकशाफ्ट हैं, ये ध्यान रखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैरीन इंजन की शीतलन प्रणाली यानी कूलिंग सिस्टम जो होता है उसमें वाटर जैकेटों में उपस्थित जल को निरंतर किस चीज़ के द्वारा ठंडा किया जाता है। सबसे पहले तो आप देख लीजिए, अगर आपने नहीं पता मैरीन इंजन कैसा होता है तो कुछ इस तरीके से इतना बड़ा दिखा देता है, देख सकते हैं ना आप कितना बड़ा इंजन है ये। यहाँ पे इसका फ्लाईव्हील है और यहाँ पे ये देखा कितने छोटे छोटे लोग दिखाई दे रहे हैं, कितना बड़ा ये इंजन है। तो ये मैरीन इंजन है जो कि हमारे नीचे शिप में या फिर सबमरीन में प्रयोग किया जाता है, काफ़ी बड़ा इंजन होता है जो पानी के जहाज़ में प्रयोग किया जाता है। अब इसमें पूछा गया है कि जो मैरीन इंजन होता है उसमें जो कूलिंग सिस्टम होता है और वाटर जैकेटों में जो पानी जमा रहता है उसको किस चीज़ के द्वारा ठंडा किया जाता है, क्योंकि पानी गर्म ना हो जाए तो किस चीज़ के द्वारा ठंडा किया जाता है, तो ये पूछा गया है। तो दोस्तों जब इसमें पानी ठंडा करने की ज़रूरत पड़ती है तो हमेशा वो किस चीज़ का प्रयोग करते हैं, समुद्री जल का, क्योंकि वह समुद्री में चलती है, समुद्री जल उनको लगातार मिलता रहता है तो समुद्री जल का ही वह प्रयोग करती है, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैरीन इंजन का प्रकार निम्नलिखित में से कौन सा नहीं है। तो मैरीन इंजन पूछा गया है, मैरीन इंजन जो पानी का जहाज, पानी का, पानी में अंदर चलने वाला इंजन है उसका कौन सा प्रकार नहीं है। तो दोस्तों डबल सिलेंडर इंजन उसका प्रकार नहीं होता, डबल सिलेंडर इंजन नाम का कोई भी मैरीन इंजन नहीं होता, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से किस इंजन में एक ही सिलेंडर के अंदर वह पिस्टन दोनों ओर दहन होता है।
अब इसमें किस टाइप का इंजन पूछा गया है, तो एक ये इंजन होता है, इसको ध्यान रखना, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट इंजन है और एग्जाम में इससे क्वेश्चन बनता है, ठीक है। तो इस पर आप स्टार मार्क जो कि मार्क कर स्टार लगा सकते हैं, ठीक है। ऑर्डिनेंस फैक्ट्री 2014 में पूछा गया था। तो इसमें आप देख सकते हैं कि डबल एक्टिंग इंजन बोलते बोलते हैं इसे। पहली बात तो आप जान लीजिए, क्योंकि इसमें पिस्टन है, इसमें एक रॉड होती है, उसी पे यह फिक्स फिक्स होता है। एक साइड से यहाँ से, एक यहाँ पे और एक यहाँ पे, दो साइड से ये एक्टिंग कर रहा है, ठीक है, दो साइड से एक्टिंग कर रहा है। अब इसमें जो कि एक ही सिलेंडर होता है और पिस्टन दोनों ओर दहन करता है, ठीक है, दाएं भी और बाएं भी दोनों ओर दहन करता है, कंबशन करता है, इसी कारण इसे डबल एक्टिंग इंजन बोला जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो दोस्तों आईसी इंजनों में तापमान और प्रेशर ईसी इंजनों की अपेक्षा बहुत उच्च होता है, यह बिल्कुल गलत है, सॉरी ये बिल्कुल सही है। ईसी जो कि आईसी इंजन होता है उसकी अपेक्षा आईसी ईसी इंजन की अपेक्षा आईसी इंजन भारी होते हैं, बिल्कुल सही बात है। ईसी इंजनों की अपेक्षा आईसी इंजन सस्ते होते हैं, बिल्कुल सही बात है। आईसी इंजनों में उच्च पावर घनत्व होता है, ये बिल्कुल ये भी सही बात है। तो दोस्तों कौन सा ये ये दोस्तों ये गलत है। ईसी इंजन आई जो आई ईसी इंजन होता है वह आईसी इंजन की अपेक्षा भारी होते हैं, नहीं, वह हमेशा हल्के होते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी इसका गलत हो जाएगा, ये बिल्कुल कथन गलत है, क्योंकि आईसी इंजन ईसी जो कि ईसी इंजन होता है उसकी अपेक्षा आईसी इंजन भारी होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, ईसी और आईसी का उम्मीद करता हूँ आपको पता होगा। ईसी का मतलब है एक्सटर्नल कंबशन इंजन और आईसी का मतलब है इंटरनल कंबशन इंजन। जो डीजल पेट्रोल ये वाले इंजन होते हैं ये आईसी में आते हैं, और जो स्टीम इंजन भाप इंजन होता है उसे ईसी में बोलते हैं, ठीक है। हीट इंजन हीट इंजन बदलता है, क्या बदलता है? तो दोस्तों हीट इंजन जो भी होता है हमारा मैकेनिकल ऊर्जा को टेम्परेचर एनर्जी या फिर हीट एनर्जी में चेंज करता है, ठीक है। तो ये हम क्वेश्चन कई बार कर चुके हैं, लेकिन ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो दोस्तों ये क्वेश्चन यहीं पे ख़त्म होते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको क्वेश्चन पसंद आए होंगे, क्वेश्चन का लेवल आपको पसंद आया होगा। और दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि ये एक सीरीज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर आप ALP Technician में जॉब लेना चाहते हैं तो आपको ये सीरीज़ करनी ही पड़ेगी, क्योंकि सभी क्वेश्चन किसी ना किसी एग्जाम में रिपीटेड हैं, बार बार आते हैं, बार बार पूछे जाते हैं। तो यही क्वेश्चन आपको जो कि ALP और टेक्नीशियन के एग्जाम में भी देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई तो लाइक ज़रूर कर देना इसलिए, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब अभी भी बोल रहा हूँ ज़रूर कर लेना, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।